हमारी daily life में reflection of light का बड़ा ही मैतो है हम लोग यहां reflection of light के phenomenon को समझने जा रही है reflection of light का meaning होता है जब light जो है वो किसी particular medium से किसी particular surface पे incident होती है तो उस surface द्वारा उस light का portion reflect कर दिया जाता है bounce back कर दिया जाता है उसी same medium में इसे हम reflection of light कहते है reflection of light जो है उसमें आप देखें कि the process through which the light rays falling on the surface of an object are sent back is called reflection of light reflection of light जो है उसमें आप देख सकते हैं कि यहां पर जैसे इस torch से जो light है इस surface पे incident हुई और यह light beam को इस तरह से यहां यह reflection हुआ वापस भेज दिया गया same medium में इसे हम reflection of light कहते हैं reflection of light के कारण ही आप shadows भी देख पाते हैं actual में इस tree को भी इसी कारण से आप देख पा रहे हैं और इसकी shadow को भी इस कारण से देख पा रहे हैं दोनों का reason reflection of light ही है same ही ऐसा है इस में भी आप देख सकते हैं mountain and tree भी जो आपको नज़र आ रहे हैं वो भी reflection के कारण है और उनकी shadow भी आपको जो नज़र आ रही है that is also due to reflection of light यहाँ पर हम reflection of light की phenomenon को थोड़ा इस detail में समझते हैं इस room में आप देखिए कि दो तरह के objects आपको डज़र आ रहे हैं luminous objects luminous objects वो होते हैं जो जिनसे light जो है वो light के source होते हैं जिनसे light जो है वो निकलती है और no luminous object वो हैं जो light के source नहीं है तो अब इस room में आपको यह सब objects जो हैं जो आप देख रहे हैं वो नज़र क्यों आ रहे हैं आपको यह sofa, table, window, sceneries, books सब क्यों नज़र आ रही हैं तो उसका बड़ा एक simple सा reason है इन सब का नज़र आने का कि यह सब चीजे से light rays आ रही हैं और वो light rays हमारी जब eyes में आती हैं तो eyes उसकी image form करता है यह इसी कारण से हम लोग बाग देख पाते हैं अगर इस room में इस वकद light ना होती और इस वकद यहां अंधेरा होता यहां पर darkness होती तो आप लोग कुछ भी नहीं देख पाते यहां पर क्योंकि इस room में भी light है इस कारण से आप देख पा रहे हैं इसमें देखिए कि यह तो यह object तो luminous object है तो normal सी बात अगर यह luminous object है तो इस से तो नजर आनासा वहाविक है लेकिन यहां पर आप देखिए कि यहां इन से sofa क्यों नजर आ रहा है यह table क्यों नजर आ रही है यह देखिए इसका reason यह है कि यहां पर मान लो कि कोई person है जो यहां से और देख रहा है तो इसको इस सब object क्यों नजर आते हैं इन objects के नजर आने का क्या reason है इस में देखिए कि इस luminous object से इस light source से यहां पर light हर तरफ light की raise निकलती है इन सब objects के ओपर यह light जो है incident होती है और इन सब objects पे light इन पे table पे इन पे light आने के बाद यह window से भी light आ रही है यह भी light source है तो इन सब पे इस तरह से जब light incident होती है तो incident होने के बाद वो reflect भी होती है और हर direction में every direction में वो reflect होती है तो इस तरह से light पूरे हर जिगापर reflect हो रही है अब यहां पर देखिए अगर light reflect होके light की raise इधर भी जाएंगी इस person की eyes पे भी जाएंगी और अगर जाएंगी तो इस person को यह table इस कारण से नजर आएगी और इसी कारण से यह sofa नजर आएगा इसी कारण से यह scene tree नजर आएगी यह सब reason है कि यह luminous object से light आ रही है अगर यह darkness होती इस में तो इन पे light raise नहीं आती है और ना ही यह उनको reflect करते हैं यह non luminous objects हैं so far वगरा जो की reflection के करण ही हम लगों को यह नजर आते हैं तो यह reason हुआ एक यहाँ पर हम एक phenomena और समय नजर रहे हैंगी यहाँ पर आपके पास यह जो leaf है यह green नजर आती है हमें इसका reason कहा है देख़ें सभी color की light incident होती है क्योंकि जो white light होती है उस में सभी colors available होती हैं अगर white light में सभी colors available होती हैं तो white light जो है वो white क्यों नजर आती हैंशा भी Lupgrey दो समया कि सेug्याइट में इस leaf पे जब यह white light incident होती है तो यहाँ पर यह सभी light के colors की waves को rays को यह अपने अंदर absorb कर लेता है और यह reflect करता है only green light को यह reflect करता है only green light को तो हमें इस से निकलने वाली जो light rays इसी particular wavelength की इन सब की wavelength अलग-अलग होती है इन सब की wavelength अलग-अलग है तो हमें जो है वो यहाँ से जो light आ रही है वो green light की wavelength ही हमें यहाँ से बाहर मिलती है अगर बाहर मिलती है तो हमें only यह green color का ही नज़र आएगा इस जैसे अभी किसी person ने अगर red shirt पहन रही रखी है तो वह है shirt red नज़र आती है क्यों इसका भी reason आप समझ गए होंगे कि